हलो दोस्तो आप सब का स्वागत है आपके अपने चैनल में दोस्तो आज मैं आप सब को बताने वाली हूँ कि गेंदे के फूल से हमें बहुत सारी समस्याओं से छटकारा मिलता है दोस्तो गेंदा का फूल ये बहुत ही खुबसूरत और खुश्बुदार होता है लेकिन इससे हमें बहुत सारी परिशानियों से छुटकारा मिलता है ना सिर्फ हम गेंदे के फूल से बलकि इसके पत्तों, बीजों और जडों से भी बहुत सारी समस्याओं से छुटकारा पा और इसके पत्ते दो से पांच सेंटीमीटर लंबे होते हैं दोस्तो आयूरवेद में इसे एक बहुत ही महत्वपुन और शदी के रूप में माना जाता है हम सब गेंदे को सिर्फ एक फूल के रूप में इस्तमाल करते हैं लेकिन आप इससे बहुत सारी समस्याओं से भी छु कान में डालें ऐसे में आपके कानों का दर्थ बस कुछी दिनों में खत्म हो जाएगा साथ ही इससे आपके कान की सफाई भी हो जाएगी अगर आपके आँखों में दर्थ है जलन है या खुजली है तो इसकी लिए आप गेंदे के पत्तों का पेस्ट बनाकर आँखों की ऊ तो ये आपके आँखों की रोशनी को भी बढ़ाता है अगर आपको दाद या खुजली की समस्य है तो आप गेंदे के फूल का रस दिन में दो से तीन बार दाद या खुजली वाले एरिया में लगाएं इसके लगाने से आप दाद और खुजली से बहुत जल्द आराम पाए दोस्तों अगर आपको कहीं चोट लग जाती है या मोच आ जाती है या फिर आपके शरीर में कहीं भी सूजन होती है तो इसके लिए आप पंचांग यानी फूल पत्ते बीज जड़ और तनों को एक साथ पीस कर इसका रस निकाल ले अब इस रस से चोट या मोच वाले जग समस्याओं से छुटकारा मिलता है दोस्तों अगर आपको दमा या खांसी की समस्या है तो आप गेंदे के बीज को और उतने ही मात्रा में मिसरी को मिला कर चूरन यानी की पौडर बना ले अब पानी की साथ इसका सेवन दिन में करीब दो से तीन बार करें ऐसा करने से आपक हैं पौडर के शरीर में फोड़े फुनदे अना से मिला को पने के हैं तो इसके लिए आप घेंदा की फूलों के पंकोरियों का पेस्ट बना ले और इसे फोड़े या फुनदे के ऊपर या घौक के ऊपर लगा कर छोड़ दे करीम आधे घंटे के लिए या फिर आप इसे लंबे समय के लिए भी छोड़ सकते हैं इसके निरंतर चार से पांच इस्तमाल से यानि अगर चार से पांच बार आप पूरे दिन में करी पांच दिनों तक के लिए करते हैं तो आपको घाव और फोड़े फुनसी से छुटकारा मिलता है दोस्तो अगर आप गेंदा के फूलों के पंखुडी 10 गराम को घी में पका कर 3 बार खाते हैं यानि पूरे दिन में इसका सेवन 3 बार करते हैं तो आप बावासीर से छुटकारा पाते हैं दोस्तो गेंदे के फूल के पंखुडीयों के 10 गराम और 2 गराम काली मिर्च को मिला कर अगर आप रोजाना गर्म पानी के साथ लेते हैं तो इससे भी आपको खूनी बावासीर से छुटकारा मिलता है अगर आप इसके पत्ते का रस रोजाना एक चमच शहत के साथ मिला कर और गुनगुने पानी के साथ सेवन करते हैं तो इससे आपको बावासीर से जल से जल छुटकारा मिलता है दोस्तो अगर हम इसके जड का भी इस्तिमाल करते हैं अगर हम गेंदे के पौथे का जड इस्तिमाल करते हैं यानि जड का चोरन बना कर रोजाना गुनगुने पानी के साथ पीते हैं तो इससे आपको बावासीर की सारी समस्याओं से छुटकारा मिल जाता है और ये जड से खतम हो जाता है तो देखा दोस्तों ये फूल यानि गेंदे का फूल आपके लिए कितना महत्वपून है ये ना सिर्फ घर को सजाने और पूजा के लिए बल्कि आपके लिए एक बहुत ही महत्वपून औशदी का भी काम करता है उमीद करती हूँ दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और आप आज से ही गेंदे के फूल से और इसके बीज, पत्तों और जड़ों का इस्तमाल करके अपने सारी समस्याओं से छुटकारा पाएंगे और जियेंगे निरोग जिन्दिगी वस्वस्त जिन्द दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज, लाइक करें, कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आपकिसी परिशानी कहल ढूंड रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक् खुश रहे, टेंक यू